तो भाई आज जीटियो 5 में हम लोग कुछ सुपर बाइक्स को रिपेर करने वाले हैं तो हम लोग आ चुके हैं इस जंक याड पे इस टो ट्रक को लेके और भाई हमारा प्लान यहाँ पे यह है कि हम लोग यहाँ से टूटी फूटी कारियों को लेंगे उन्हें बनवाएंगे और महेंगे में उन्हें सेल कर देंगे तो चलो भाई इस गेट के हम लोग अंदर चलते हैं और देखते हैं यहाँ हमें कौन सी बाइक मिलती है यहाँ पे हमें काफी सारी बाइक आज उठानी है तो देखते हैं सबसे पहली बाइक हमारी कहां पे है यहां तो आसपास कोई बाइक नहीं दिखाई दिरी एंड यहां देखू भाई एक छोटी सी यहां पे बाइक दिखाई तो दे रही है एंड यह मेरी ख्याल से भाई एक ट्वाई बाइक है यार बड़ी मस लग रही यार एकदम कबाड़ा हो चुकी है तो चलो भाई इसे हम लोग इस टो ट्रक से उठाते हैं और उठाके इसे ले चलते हैं भाई बनवाने के लिए मेरे ख्याल से भाई इसका हमें अच्छा खासा प्राइज मिल सकता है तो चलो यहाँ पे हमने इसे घुमाया और अब फ्रेंक्लिन सीधे इसे बैक कर लो और अपना इस टो मसीन को नीचे करो और भाई ये उठा क्यों नहीं रही है यार भाई क्या दिक्कत है यार ये वाली बाई क्यों नहीं उठ रही भाई मुझे लगता है कि टो ट्रक से इसे उठाना थोड़ा मुस्किल पड़ रहा है मेरे ख्याल से यार हमें कुछ और जुगार करना पड़ेगा तो हमने भाई इस वाली बाई को रख लिया है इस लैम ट्रक पे और यहां देख सकतो एकदम परफेक्ट ये फिट आ गई है तो चलो फ्रैंक्लिन अब हम लोग इस पे बैठते हैं और भाई यहां से जो सबसे क्लोजस लॉस एंटरॉस कस्टम्स है जो कि भाई यहां देख और भाई सहाब इस वाली बाई को हम लोग लेके आ चुके हैं इस लॉस सेंटरॉस कस्टम्स पे कहा है यार मेरे को दिखाई ने दे रहा है ओके यहां सामने देख सकतो गराज लिखा हुआ है तो चलो फ्रैंक्लिन यहां पे तुम उतरो इस पे से इस बाई को उतारो और ब यह भाई एक वोक्स वैगन है तुम जेक सकते हो आगे लोगो लगा हुआ है इसके लाइट्स देखो एकदम एक छोटे से बस लाइट है तो चलो भाई इसे हम लोग थोगा रोड पे निकालते हैं और इसमें कोई बोश्टर्स तो नहीं दिये हैं लेकिन भाई मस लग रहे अपने घर पे और चलते हैं दूसरी वाली बाइक को लेके आने तो भाई इस वाली बाइक को हमने ले दिया एंड ये देखो भाई हमारी जो पहले वाली बाइक है वो कितनी बढ़ या इससे तो चलो भाई इस बाइक को हम लोग यहां पार्क कर देते हैं अब हम लोग चलत यह maximum भाई यहाँ पे car है लेकिन आज हमें भाई सिर्फ बाई की लेनी है देखते हैं भाई यहीं कहीं तो मिलनी चाहिए एंड इस तरब तो भाई पूरा खाली ही दिख रहा है इसके अंदर हम लोग देखते हैं भाई यहाँ पे कोई बाई है क्या और भाई सहाब यह देखो गैस यह बाई मस लग रही है ना यार कितनी यहाँ देख सकते हूँ यलो एंड रेड कलर है इसका क्या कूल है यार चलो भाई इस वाली बाई को हम लोग लेके चलते हैं अपनी टो ट्रक को हम लोग वहाँ से उठा के लेके आते हैं और इसे टो करते हैं चलो फ्रेंक्लिन फट फट बस तुमें इसे बैक करते चाओ और उसे टो करके यहां से हम लोग निकालते हैं बस ये वाली टो हो जाए यार पिछली बार की धर ऐसा नहीं हो भाई कि ये वाली भी टो ना हो और यार ये वाली भी नहीं टो हो रही है ऐसा मत करो यार मुझे काफी दिक्कत हो रहा तो चलो भाई हम लोग फट फट लेके आते हैं उस वाली स्लैम ट्रक को तो भाई इस वाली बाई को भी हमने लोड कर दिया है अपने इस ट्रक पे अब इसे भी बनवाते हैं यह तो देखने में बड़ी मस लग रही यार इस पर यह कैसे यह फिन जैसा कुछ बना हुआ है जो कितना कूल लग रहा है और इस पर भाई बहुत सारे इस पाइक्स भी है चलो फ्रेंक्लिन अब यार दो भारा से हमने इसका गेट तोल दिया चलो यार इससे पहले कि वो हमें फिर से कुछ बोले हम लोग लेके चलते हैं इसे तो भाई यह वाली बाईक भी आ चुकी है लॉ इससे मृतस्टारों बनतारों पनला के हम लोग देखते हैं mungkin यह वाली बाईक और भाई देख सकते हो यार क्या ही मस्त लग रही है यह वाली बाईक यहां देखो इसमें हमें घंस यह तो यह देखो कार पर कटते हैं मले console मिले हमें कितनी चाधा आ पूल लग लग रही है कि इस तरफ देखो पूरे स्पाइक्स लग हुए हैं और फ्रैंक्लिन टच मत होना यार वन्हारा यहां पे सत्य अनास हो जाएगा तो यह देखो गईस इस तरफ हमें दोनों तरफ ब्लेट्स मिल जाता हैं यहां लेजर गंस हैं और हैडलाइट्स बोरे हैं कूल लग रहे हैं त तो चलो यह देखो भाई इसमें हम लोग ऐसे जंप भी लगा सकते हैं जैसे कोई सामने गाड़ी आई न हम लोग इसे जंप करके पार कर सकते हैं जैसे यह सामने आ रही है और यह देखो भाई क्या मस्त जंप लगाया न हमने ऐसी भाई यहां यह सामने आ रही है न अब य मुझे तो मन कर रहा है भाई उस वाली बाइक को बेच दू और इसे रख लू क्योंकि यह बड़ी ही कूल लग रही है मुझे तो चलो भाई अब फ्रैंक्लिन चलता है अपने नेक्स्ट वैकिल को लेने तब तक भाई आप लोग इस वीडियो पर फटा फट लाइक कर दू त यह देखो भाई यह कितनी मस्त लग रही है न और यह तो एक लॉन मूवर है ट्रैक्टर जैसी है और भाई मुझे लगता है कि इसे भी लेके चलना चाहिए यह कितनी मस्त लग रही है चलो भाई इसी को हम लोग लेके चलते हैं और सब तो यहां पे बेकार है यह देखो सा पर ली और अपने इस हुप को नीचे करते हैं एंड ये अटाच हो गई चलो बहुत बढ़िया यार कम से कम कुछ तो काम आई ये टोट रहा हमारे अब हम लोग इसे लेखे जा सकते हैं लॉस अंट्रॉस कस्टम्स पे इसे बनवाने के लिए और मेरे ख्याल से हम यार इस छो पर उतार लो तुम और भाई साब इसमें तो यार एक स्टीरिंग मिल जाता है चलो यार कोई बात में मुझे बहुत पसंद आगी ये वाले तो इसलिए हमने इसे उठा लिया है तो भाई इसे बनवा लिया हमने एंड दिखो यार क्या मस्त चल रही है न इस पे भाई जैक स फी लिखा हुआ है लेकिन भाई ये चलने में बहुत मस लग लिए और भाई साब इस पहार के साथ कितना कूल लग रहा है न देखने में चलो फ्रेंक्लिन यार हम लोग इसे लेके चलते हैं थोगा रोड पे और ये देखो भाई मस्त इससे हम लोग यार फ्रेंक्लिन का ए हाई स्पीड टेस्ट कर लेते हैं 180 भी पहुंच गई यहां पर हमने फ्रेंक्लिन की एबिलिटी को अन कर दिया है और अब देखते हैं 200 पर क्रॉस कर दिया इसने अब यार यह कितने तक पहुंचेगी भाई मुझे उम्मीद नहीं था यार कि एक ट्रेक्टर इतिनीक टीज च स्पीड 302 और भाई यहां पर फ्रेंक्लिन की एबिल्टी भी खतम हो गई चलो यार फ्रेंक्लिन इसे अब ले चलो यार अपने घर पे और हमने भाई यहां थोड़ी सी ठोकर भी लगा दी चलो कोई बात नहीं हम लोग इसे दोबारा बनवा लेगे ले चलते हैं अभी के लिए अपनों किसे घर पे अपने तो हमने गाई इस तीसरी वैकिल को भी ले आ दिया घर पे लेकिन अब आप लोग भाई प्लीस कमेंट्स में यह मत कहना कि यार यह बाइक नहीं है क्योंकि भाई मुझे यह बहुत पसंद आ गई इसलिए मैंने इस ट्रेक्टर को भी उठ लिए तो चलो भाई इसे हम लोग यहां पर पार्क कर देते हैं परफेक्ट यहां पर हमारी तीनों वैकिल लग गई है अब हम लोग लास्ट वाली एक मस्तसी बाइक लेके आते हैं तो हमने भाई स्लैम ट्रक को ले दिया है और फ्रेंक्निन दोबारा से दरवाजे में और भाई सही कैस किया मैंने यहां देखो भाई आगे का टाय तो गाया बे लेकिन पीछे वाला टायर है और मेरे ख्याल से यह एक सुपर बाइक है चलो फ्रेंक्निन फटा फट इसे लोड करो यार बिना तेरी यह तो भाई इस बाइक को भी हमने उठा लिया है अब हम से भागा ले वरना भाई इस बार वो हमें छोड़े खा नहीं तो बस भाई हमारा लॉस सेंटरास कस्टम्स आने वाला है और इसे भी हम लोग रिपेर करके देखने वाले है जल दी कि यह वाली सुपर बाइक हमारी कैसी दिखती है तो चलो यार हम लोग यहां पर इसे पार ज़्यादा और अचानक से देखो यह कैसे रुक गई ओ भाई साहब भाई अभी देखो यार अचानक से लड़ने वाली है और अचानक से रुक जा रही है एकदम तुरंत जैसे कि भाई देखो हम लोग यहां फूल स्पीड में चले और एकदम जटके में यह देखो ब्रेक से यार यहां देख सकते हो हम लोग बैक फ्लिप भी इसी लगे हाथ कर लिए एक तो चलो फ्रेंक्टिट अब तुम इसे अपने घर पे लेके चलो यह देखो लगेगी नहीं मैं इसकी गैरेंटी दे सकता हूँ सॉरी थोड़ा सा मेरा यार पोपट हो गया यहां पे लेकिन हम लोग देखो दोबारा से फुल स्पीड में चाते हैं और इस बार नहीं लगेगी यह देखो क्या हो गया यार लगता है कुछ खराब हो गया इसमें लेकिन भाई यह हो रहा था या तुम विश्वास करो तुमने खुद देखा था अभी यह देखो भाई यहांपे ओ, sit, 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 sit दोबारास हम लोग break माते हैं और रुख गई देखो भाई, रुख जा रही है न अभी यार देखो, ये काम कर रहा है पता नहीं, क्यों उस समय नहीं काम कर रहा था और पीछे की ये boosters बबे आवाज कर रहे है यार, अच्छा नहीं लग रहा है मुझे तो भाई, यार, हमने इस वाली bike को ले आ दिया है और फ्रेंक्ट ने तुरंट रोख देना यहाँ पे ओ, भाई, सहब, क्या जहर ब्रेकिंग है यार, इसकी देख सकते हो, एकदम ही तुरंट रुखती है और इसका होन आप लोग सुनो भाई, क्या मस्त यार, एकदम मजा ही आ जा रहा है तो हमने भाई, आज की ये चारो bikes को ले आ दिया है इसमें से एक bike नहीं है तो चलो भाई, अब आप लोग बताओ कि इन सब में से सबसे मस्त आपको कौन सी लगी है मुझे तो भाई, ये जो सुपर भाई, हमें लाश में मिली न ये सबसे जादा ही बेश लगी है तो चलो गाई, इस वीडियो पे लाइक से और सब्सक्राइब करना मत भोलना मिलते एक और ऐसी अमेजिंग वीडियो के साथ तिल रैन, कीप प्लेइंग